जैशियाराम जैबागिशुर्दाम सरकार जैसन्यासी बाबा की तुमें तो आज हम बात करने वाले हैं 2022 के टौफ 5 कतावाचकों की कुल संपत्ति के बारे में हम इस वीडियों में आपको इन सभी 5 कतावाचकों की यूटुब से होने वाली कमाई के साथ साथ इनके कुल संपत्ति के बारे में भी बताएंगे हमारी इस वीडियो का उद्देश किसी भी कतावाचक को कमाई या संपत्ति के आधर पर छोटा या बड़ा बताना नहीं है यह वीडियो सोसल मीडिया से मिली जानकारी के आधर पर बनाई गई है हम सभी कतावाचक को आधर वशमान करते हैं वैसे तो मित्रो किसी भी कतावाचक का उदेश धन कमाना नहीं होता है। इनका उदेश केवल और केवल लोगों को बक्ती से जोड़ना होता है। इनकी कमाई का आदेशी भी जादा धन इनके द्वारा चलाए जा रही सेबाओं में खर्च हो जाता है। जैसे कोई कतावाचक आश्रम चला रहा है, कोई गोशेवा कर रहा है, कोई गरीब करन्याओ की बिवाय कर रहा है और कोई कोई तो आजीवन बिशाल बोजार मंडारा भी करवा रहा है और कोई कोई कतावाचक तो ऐसे हैं जो यह सब एक साथ करवा रहे हैं जिससे इनकी होने वाली कमाई का आदेसी भी जादा धन इनकी सेवाओं में खर्च हो जाता है परन्तु मुझे जो सोसल मीडिया से जानकारी मिली है उसके दौरा मैं आपको इनकी संपत्ति के बारे में बताऊंगा तो संपत्ति के आदार पर टोप फाइब की सूची में नमबर पांच पर आती है राजस्तान की मशूर कतावाचिका देवी जाया किसूरी जी यह मात नौबर्स की आईू से ही अध्यात में से जुड़ गई थी जिसके कारण जया किसूरी जी के पास ग्यान का विसाल भंडार है और मात उन्नीस बर्स की उमर में इन्होंने भक्तों के दिल में भज़नों कीतन से जगाए बनाई है यह एक कथावाचिका के साथ साथ एक अच्छी गायक वा मौटिवेसनल स्पीकर भी हैं इनकी कमाई के बारे में हम बात करें तो यह यूटुब से एक महीने में 10 लाक रुपे तक कमाती हैं उनकी कुल संपत्ति के बारे में बात करें सोसल मीडिया पर इनकी कुल संपत्ती 15,000 करोड रुपए बताई गई है अब संपत्ती के आधर पर नमर चार पर आते हैं बागिश और धाम सरकार इनका असली नाम पंडित धीरंद किशन शास्त्री है और एच छतरपूर मद्दे प्रदेस से हैं इन्हों ने اس कुली सिक्षा के साथ-साथ इसना तक भी पास किया है इनके देश में ही नहीं बलकि बिदेसों मी लोग इनके दिवाने हैं इनकी बुंदेली बोली लोगों के हिर्दाय को इसपर्स करती है अगर हम इनकी यूटूब से होने वाली एक महीनी कमाई के बारे में बात करें तो ये यूटूब से हर महीने 40 लाख रोपे तक कमाते हैं और सोसल मीडिया से प्राप्त कुल समपत्ती के जानकारी के बारे में बात करें तो इनके पास 25 से 30,000 करोड़ की समपत्ती है अब समपत्ती के आधर पर नमबर 3 पर आते हैं शीओर मद्द प्रिदिस के रहने वाले बेहद मशूर सिप्पुरार कथा वाचक पंड़त प्रिदी मिसराजी सीओर वाले इनका उपनाम रगुराम है इन्होंने पढ़ाई में इसना तक पास किया है और इनके कथा में बताएकर उपायों करके लोगों को वेहत फायदा हो रहा है जिसके कारण भक्त दिन पर दिदिन बढ़ते जा रहे हैं इनके यूटूब से हर मईने 30 लाक रोपे तक कि कमाई हो जाती है और इनकी कुल समपत्ती के बारे में बात करें तो इनकी कुल समपत्ती 33,000 करोड की है अब इस टॉप फायब की सूची में नमबर दो पर आते हैं ब्रंदावन के मशूर कतावाचक स्री देप की नंदन ठाकोर जी महराज नोंने मातर 13 बर्ज की आयू में बागवत पुरानों को कंठस्त कर लिया था इनको 2015 में यूपी रतन से विभूसित भी किया जा चुका है इनको बागशो धाम सरकार यानि पंड़त धीरंद करिशन सास्त्री जी का बड़ा भाई भी कहा जाता है इनके यूटूब से एक माईने में होने वाली कमाई के बारे में बात करें तो है हर महीने यूटूब से 22 लाक रोपे तक कमाते हैं उनकी कुल समपत्ती 36,000 करोड की है तो मित्रो अविश टॉप फाइब की सोची में नमबर एक पर आते हैं ब्रिंदावन के बेहत मशूर का था वाचक परम पूझे श्री अनुरत दर्चायजी महराज इनका जन्म मद्द प्रिदिस के जबलपुर में हुआ था और इन्होंने बाल उमर में ही हनुमान 40 सा को कंटस्ट कर लिया था और इस कुली सिक्षा के उपरांद महराज श्री बंदावन चले गए थे महराज श्री का गौरी गोपाल आसरम भी है जिसमें दोसों से भी जादा ब्रद माताएं हैं या रोजाना 20,000 संत्व वेशारा लोगों को भोजन भी कराते हैं और महराज श्री के तीन यूट्यूब चैनल है जिसकी एक महीने की अनुमानत कमाई एक करोड रोपे तक है और अगर हम इनकी कुल संपत्ती के बारें बात करें तो सोसल मीडिया से प्राप्त जानकारी में इनकी कुल संपत्ती 41,000 करोड की है और एक इन सभी पांच कता बाचकों में संपत्ती के आधार पर सबसे आंगे है आसा करता हूँ हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक सेर और एक प्यारी सी कमेंट अवश्य करें धन्यवाद जैशी आराम